है लोडिये स्ट्रेंट वेल्कम वन से गाइं टिस इंक्रेडिबल प्लाइड फॉर्म ऑफ एडुलवर क्लास्ट वेथ मैच सांफल वेपर टाम टू के कोस्ट नुमर 5 के सालीशन में हम पहुंच चुके हैं अगर इससे प्रिवर्स वीडियो आप अभी तक नहीं देखा है त इसका आफ दरन आफ रेड बॉड का ड का इसका बताना है कि और लोग यहाँ पर लेट कर लेते हैं लेट क्या कर लेते हैं एक सेक्स इक्वस्टू नंबर ओफ रोंव इंदर number of red balls ठीक है if two balls are drawn at random from the bag one by one without replacement तो हमारे पास x का maximum value कितना है, x किसको लिए है number of red ball, एक bag में एक red ball है, यानि कि जो हमें x का maximum value देखने को मिलेगा, x का maximum value देखने को मिलेगा, वो one तक देखने को मिलेगा, दो ball निकालना है हो सकता है हमें, एक ball भी भी ना निकाले या हो सकता है, कि हम एक जो ball है, उसे भी निकाले तो हमें क्या बनाना है हमें बनाना है, probability distribution हैना, find the probability distribution तो एक तरफ हम लोग लिख लेते हैं x, और दूसरे तरफ हम लोग लिख लेते हैं, कितना? Px है ना एक तरफ हमने लिख लिया x x किसको सो करेगा number of number of किसको red ball को और px क्या होगा उसका probability उसका क्या होगा probability ठीक ठीक है ठीक है बहुत अच्छी बात है अब जब when x equals to 1 जब x का value सबसे पहले 0 लेते है when x equals to 0 अगर आप x का value 0 लेते हो तो उस case में probability कितना आएगा px कितना आएगा तो जब आप x 0 लेते हो यानि कि कोई भी red ball आप नहीं निकालते हो कोई भी आप red ball नहीं निकालते हो मतलब 3 white ball में से आपको क्या करना है 2 white ball निकालना है total कितना ball है यानि कि 4c2 4c2 इसी चीज को हम लोग दूसरे form में समझ सकते है कैसे समझ सकते है कि 3 white ball में से हमें क्या करना है कि if 2 ball are drawn 2 ball हमें निकालना है तो सबसे पहले क्योंकि हम लोग एक भी red ball नहीं निकाल रहे है तो सबसे पहले क्या करेंगे 3 white ball में से मतले टोटल चार वॉल मेंसे थीन कीसी वाइट वाल मेंसे एक निकालेंगे इन्टू, इन्टू, इन्टू अब हमारे पास क्योंकि हमें दिया है वरन बाईवन विदाउट भीन अघ। रिसमेंट नहीं करना है अब वाइट वाइट वाल कितना वचा दो, red ball तो निकाल ही नहीं जबते क्योंकि x equals 2 कितना लिया है, हमने 0 लिया है, divided by divided by, अब हम लोग क्योंकि 1 हमने निकाल लिया है, अब कितना बचा, that is 3 that is 3, तो यहाँ पर cancel कर दे क्या, 3 से, 3 cancel हो गया 0 से, 2 के टेबल में यह two tax में, नहीं कि यहाँ पर कितना आया, 2 आ गया, कितना आ गया 1 by 2 आ गया, यह तो तब केस हुआ, जब x का value कितना था, 0 था, अब x का value 1 लेते हैं, यानि कि red ball हम लोग निकाल रहे हैं, क्या कर रहे हैं हम लोग, red ball निकाल रहे हैं तो अगर जब हम लोग red ball निकालेंगे तो क्या होगा तो जब हम लोग red ball निकालेंगे तो सबसे पहले एक ही red ball है तो हमारे पास PX आ जाएगा PX आ जाएगा, कितना आ जाएगा 1 C1 1 C1, यानि एक red ball में से एक हमने निकाल दिया अब बच्चा कितने पास हमारे पास total बच्चा है तीन वाल है ना तीन वाल हमारे पास बच्चा हुआ है जो तीनों वाइट का है तीनों किसका है वाइट का है ठीक ठीक तीनों किसका है वाइट का है यानि कि अब इन तीन बच्चे में से एक हमें निकालना है और तीनों किसक होता है that is 6 यानि कि यहां पर भी वैल्यू कितना आ जाएगा that is 1 by 2 distribution table बना ले क्या जब x का वैल्यू 0 है तो उस case में px का वैल्यू है 1 by 2 1 by 2 ठीक है और जब जब x का वैल्यू 1 है उस time में भी px का वैल्यू कितना है that is 1 by 2 and that is the required solution of this question वो यह समझ में आया या नहीं आया जैसे मैंने px को इस form में लिखा था क्या आप उसी तरह से इसको मैंने इस form में लिखा था क्या उसी तरह से इसको आप आप इस form में लिख सकते हैं क्या possible हो पाए तो हम इसको solve करने का पूरा पूरा ट्राइ गरेंगे मिलते हैं आपसे नेक्स टूडियो में अच्छे जबड़ाई करते रहिए